एक मिनट की दूरी पर हैं, यहां भूतल पर हवा काफी धीरे बह रही है, यानि हवा का वेग उस मात्रा से कम है, जिसके लिए यान को डिजाइन किया गया है, इसी प्रकार वायू मंडल में भी हवा का वेग यान के अनुकूल है, इसका तात्तपर है कि हवा की गती आज स्थाल, यूज विए लूज इख ओस अन्यवाशन को बूपस्पेर, ऱ्ष लेग्टे स्थाव आपाश्या लिए एटन टूंट इस लिएल्टे लाग्टेश्ट, चाले इस लिएल इसे लिएज बखर बाज़ जैब दिफिए पर तक जारे साथ तक चंट से लिग बारे साथ पर प्रॉट प्रस पांट पर चंट प्र तक परनास प्रस प्रस्ट पर सिर्चाव चंट सब्सक्ट को प्रस्ट पर का लुटीस अधर गवेड इस समय चरण की टंकियों में कुछ इंधन बच भी जाता है जिसे बाहर निकाल देना ही उचेत है ऐसा ना करने से इसके सभावना रहती है कि कुछ महीनों या दिनों के बाद या इंधन धिरे-धिरे गैस बनकर टंकियों में दवाब इतना बढ़ा सकता है आपने अभी देखा कि रिसोर्स से दो उपग्रह को सफलता पूर्वक उसकी कख्षा में स्थाफित कर दिया गया है और आज का अभियान सफल रहा अब आपको थोड़ी देर में इसरो के अध्यक्ष श्री एसी कुरोन कुमार समोधित करेंगे हमारी ओर से नमस्कार अभी देखंगो आप दिया प्रष्य चाहिं अभी दैखंगर प्रष्य और आपकर्यवाद आपको आपको त रहें श्री कुरोन कुमार जी चयर्मेंस्रों स्थाफित करेंगे हमार्य देखंग लेए भी और िस्पार्वीज़ अँड वेरें। आरु गंटला काउंटवन अनंतरम् इप्रयोगानी निर्वहिंच्छर। इंटको इंटको झालक उए स्व Güंज सक्तवज दॉई वीकिर्धफ भुड्षो. आपके अरे भीर एंवाथ का सान्हान Organis trêsu 안...! फिर्ट्स है नाव एंवारे किया हुअन यावड टॉर्ट प्ती। चाहईरी प्लेडल से।छं-च 1080 टिस्ताबवेनों के लंगा। धिल्ऻन देव्ट धिल्हान। ऐश्छंवरे natशि सुब्सेटों रिंगिज़ के लिय西-2-1 प्रेसाब। सेवेहिकलों के लचाहें भीज़ या ट् Dios is master? अ Light किवस्तने कनो अbor़ की हां अकांड क dizer और केथाजरो पिन वॉवेों अन्फस्थ जस्तम्ड़ की कहईaces नृईह संपको अमश्रय स्थаньव टोन की को अंधेशीर इसी keyword कating इन्स्थ अक्रा रम्ट वी जन्न इस नौन्द लांच निए्सथी अन्हीं決़ निए me कि अधनी प्रॉपलन में प्रॉपल नेपनोंवान प्र प्रॉपली अगला फिर यजरी प्रॉपली रावाँ विशन जे तिन प्रॉपलाई वसी ने जार उना, टर्वलाइद रॉटेया अज़्यून्टन अजय ज़िए अधनी शेयाँ पर एंपने प्रेशों धनलें और शे अगय कहत अगर नहीं होने प्रोच्टेम नहीं को यहा इस पत्रथ को कि अगर्चल का अग।।जू जहीं को प्रेंस को लिदाने के कि लिए सक自बूरे यूडु को इंग बदेखने नहीं जाल रिवा नहीं की दिखर से घूर नहीं को यहborgे दिनात है पूर्चला आलावाद the first development launch of GSLV Mark III is progressing well at various facilities in the second launch complex of Sri Herikota and also in other centers. And let's all work together to have the first successful flight or the first maiden flight of, maiden orbital flight of GSLV Mark III from here shortly. Thank you. Now we have Director VHSC, Shivan. Sir, good morning. This is yet another excellent mission from PSLV. And let me congratulate the satellite team as well as launch vehicle team for achieving this excellence. What is new in this vehicle? We have a new umbilical fill and drain system for PS4. That's reducing that launch campaign, launch countdown by one day. Also making more safety for the engineers working near the vehicle. This excellent system is incorporated. Further, the Liquid Propulsion System Center as well as Sadi Stavan Center really done excellent work. The system functioned very nicely. There is one aspect. Second aspect is when we had a problem with the PS3 motor, the Sadi Stavan Space Center team raised the occasion and provide the motor with a very fast track mode. Let me congratulate the team for the excellent work done by them. And regarding the payload, apart from the resource at 2A, we have very, very exciting payload this time we have flown. All of our aware, this PSLV has launched NAVIC system. Now we want that NAVIC system to navigate our PSLV. The system was introduced. The performance of the system was excellent. And the effort done by the SAG team for making the NAVIC processor a receiver for providing in this mission is excellent. And let me congratulate SAG team and IOC team and AVANIC team for getting a very good system now flying. We have demonstrated. Another system what we have flown is our VIKRAM processor, our own processor. It is fabricated in semiconductor laboratory in our system. This makes our system more and more indigenous in line with our Honorable Prime Minister's American India aspect. We have high-performance AVANIC system flown this side and excellent video imaging system. The entire AVANIC team in the VSSC has done a wonderful job. The way we got the separation from the satellite, even we could locate or you can see the solar panel deployment from the satellite. That shows the performance of the video imaging system, whatever you incorporated in this mission. And yet another wonder our people have done is they have really that a new power system that is lithium-ion cell. It powered our NAVIC system. This is the first time in BSLV we are flying our own energy system. That is another thing. We have many, many more such systems out there that we will discuss later. And at the same time, to make these systems ready, our IPRC team really raises the occasion and provide the stages at the right time in the shortest time. Let me congratulate. So this is again a team work. Different centers have contributed very, very immensely for getting this particular mission grand success. Let me congratulate the entire team members of ISRO for achieving this exciting mission. At the same time, our excitement is not going to be over. Many more excitement is online. As Director SDS said, we already commence the launch campaign activities of the GSLV Mark 3 D1, which is going to be the heaviest vehicle, going to lift the heaviest satellite from our Indian soil by January 20th. The date is fixed for that. We are working for that. Another exciting mission is that we are going to have the PSLV mission very soon. And we are going to have the Parabot test for HSP. Like our history, our milestone is going to continue for every week or every once in two weeks. Let me congratulate the entire team ISRO. At the same time, I am requesting all the team ISRO, please get ready for exciting missions on our head. Thank you very much. Thank you.